IPL 2024 के लिए चैनी सुपर किंग्स की नई प्लेंग लेबन हुई घोसित रिटेन और रिलीज खिलाडियों की लिष्ट जारी होने के बाद कुछ ऐसी नजर आ सकती है IPL 2024 में चैनी सुपर किंग्स की प्लेंग लेबन जानेंगे इस वीडियो में वीडियो को पूरा देखें चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपको लगता है कि चैनी सुपर किंग्स की टीम आईपेल 2024 का खिताब जीट सकती है तो इस वीडियो को एक लाइक करें IPL 2024 अक्षन से जुड़ी कई बड़ी अपडेट आ रही है अगर आप हर एक अपडेट सबसे पहले पाना चाहती है तो हमारे टेलिग्राम चेनल को जोईन करें लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी IPL 2024 के लिए सभी टीमोंने अपने रिटेन और रिलीज किये जाने वाले खिलाडियों की लेश्ट जारी कर दी है चैनी सुपर किंग्स की टीम ने भी कुछ बड़े खिलाडियों को रिलीज कर दिया है IPL 2024 में चैनी सुपर किंग्स की टीम पूरी तरह से बदलने वाली है हमें प्लेंग लेबन में भी कई बड़े बदलाओ देखने को मिलेंगे आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं चैनी सुपर किंग्स की बेस्ट प्लेंग लेबन जो हमें IPL 2024 में खेलती हुई नजर आ सकती है महिंद्र सिंग धोनी एक बार फिर से चैनी सुपर किंग्स के कप्तान रहने वाली है हाला कि पहले ये खबरे आ रही थी कि धोनी IPL 2024 में नहीं खेलेंगे लेकिन जो लिश्ट आई है उसके हसाब से महिंद्र सिंग धोनी IPL 2024 में भी चैनी सुपर किंग्स के कप्तान होगे एक बार फिर से धोनी अपनी टीम को खिताब दिलाना चाहेंगे इसके अलाबा टीम में रविंद्र जड़ेजा भी खेलने वाले है रविंद्र जड़ेजा चैनी सुपर किंग्स के सबसे महतपून खिलारी है IPL 2023 में उन्होंने बहतरी इनपारी खेलते हुए अपनी टीम को जीत दिलाई थी अगर हम ओपनिंग जोड़ी की बात करें तो चैनी सुपर किंग्स की तरब से अगर चैनी की टीम ने IPL 2023 का खिताब जीता था तो इसमें इन दोनों ही खिलारीों ने काफी महतपून योगदान दिया था इसके अलावा अगर हम चैनी सुपर किंग्स की तेज गेंदबाजी की बात करें तो दीपक चाहर और मुकेश चौधरी खिलते हुए नजर आने वाले हैं हलाकि यहाँ पर चैनी सुपर किंग्स के साथ कुछ नए खिलारी जुड़ सकते हैं इस लिष्ट में पहला नाम है सारूख खान का सारूख खान पंचाब किंग्स की तरफ से खिलते हुए नजराए हैं लेकिन पंचाब की टीम ने उन्हें रिलीज कर दिया है सारूख खान निचले क्रम में काफी आकरा मकबले वाजिम माने जाते हैं इसके अलावा जॉस हेजलवूड भी चैने सुपर किंग्स की टीम में सामिल हो सकते हैं। जॉस हेजलवूड पहले भी चैने के लिए खेल चुके हैं जहांपर उनके रिकॉर्ड्स बेहधी सांदार थे। जॉस हेजलवूड रिलीज हो चुके हैं और आप्सन में अपना नाम देंगे। अब यहांपर चैने की टीम इस गैंदबाच को खरीच सकती है। आईपेल दोहजार चॉबीस के लिए अगर हम चैने सुपर किंग्स की प्लेंग लेवन के बारे में बात करें। तो रितुराज, गायकवाल, डेवन, कॉनबे, मुईनली, सिवंदोबे, सारूख खान, एमेज दोनी, रबिंदर जड़ेजा, जॉस हेजलवूड, मतीसा, पतिराना, दीपकेच चाहर और मोकेश चौधरी को मौका मिल सकता है। आपको के रखता है, IPL 2024 में चैनी सुपर किंग्स की प्लेंग लेवने क्या होनी चाहिए? क्या चैनी सुपर किंग्स की टीम एक बार फिर से खिताब जीत पाईगी? आप अपनी राए नीचे कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को करें!